Hello everyone, आज के वीडियो में बनाएंगे ये simple sleeves का design बहुत ही असान है इसे बनाना, इसके लिए बाजू की cutting कर ली है जिस तरह से हम बाजू की cutting कर लिते हैं, उसी तरह कट कर लेंगे यहां से लंबाई मैंने 9 इंच ली है ये सीधी साइड रखी है मैंने sleeves की यहां से हमें 8,5 इंच ले लेना है 2,5 इंच इसी लिएन लगा देनी है अब यहां से हमें जो हमने marking की है ऐसे यहां पर इस तरह प्रेस कर लेनी है इसके बाद यह है कपड़ा यहां से भी हमें इस तरह से fold कर लेना है 1,5 इंच तक fold कर लेंगे यहां पर प्रेस कर लेंगे तो इजी हो जाएगा हमें सिलाई लगाना और डिजाइन बनाना और फिनिशिंग भी हमारी एकतम अच्छे से आईगी इस तरह से कपड़ा सेट हो गया है अब इसका हमें ले लेना है मिडल पार्ट तो यहां से इस तरह से रखना है स्लीप को डब सीदी लाइन लगा देनी है एक इंच की इसके बार देखिए यह एक इंच है यहां से हमें आदा से भी कम लेना है आदा हिंच से भी इस तरह लाइन लगा देनी है और दूसरी साइड में भी इतना ही लेके ऐसे लाइन लगा देनी है यह मार्किंग हो गई है अब यहां से यहां तक सिलाई लगा देंगे, तो मैं सिलाई लगा दूँगे, यहां पर पिन लगा लूँगी पहले, कपड़ा सेट हो जाएगा, अब मशीन पर सिलाई लगा देंगे, यहां पर यह लाइन है, ऐसे मशीन चलानी है, यहां पर, इसे नीडल को अंदर ही रखता है, इस तरह कपड़े को पल्टेंगे सेंटर की जो लाइन है इसे हमें यहां तक कट करना है तो सिलाईनी हमारी यहां कोड़नर तक कट करना है सिलाईनी कटनी चाहिए कटिंग हो गई है अब देखिए इसे हमें इस तरह से ऐसे पल्ट देना है कपड़े को यहां पर मैंने पल्ट दिया है अब यहां पर हमें प्रेस कर लेनी है और यह देखिए मैंने मार्किंग की थी इसको हमें इस तरह सीदा करके प्रेस कर लेनी है यहां पर अच्छे से प्रेस कर लेनी है यहां पर एक बटन लगा देंगे जिससे और भी खुबसूरत डिजाइन बन जाएगा अब इसकी बैक साइड देखेंगे देखेंगे हमारी आटोमेटिकली इस तरह से बनी है पूरा फोल्ड करके मैंने किया था उसी तरह हमारा आगया है यहाँ पर सिलाई लगा देंगे जह हम यहाँ पर तुरुपाई कर लेंगे देखेंगे कितना खुबसूरत हमारा एक बाजू का डिजाइन बन के रेडी हो गया है और एक दम सिंपल है हमारा यह डिजाइन बनाना यह डिजाइन आपको कैसा लगा डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को जदे से जदे शेर कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के ने वीडियो के साथ